दोस्तों नमस्कार आरियन खान ड्रग्स मामले में आरियन खान और दूसरे लोगों पर एंसीबी की तरफ से की गई कारवाई ठाकरे सरकार के मंतरियों को दोस्तों बहुती ज़्यादा चुबती हुई दिखाई दे रही है एंसीबी ड्रग्स माफियाओं का सफाया करना चाती है लेकिन ठाकरे सरकार के मंतरियों को ड्रग्स माफियाओं पर तरस आ रहा है और उनके बचाओं में कसीदे पढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं एंसीपी नेता और शरत पवार के खास कही जाने वाले नवाब मलिक ने एंसीपी की ड्रग्स माफियाओं पर कारवाई पर बहुत सारे सवाल खड़े कर दिये थे ये तो आपको पता ही होगा इसी पर अब महारास्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी के नेता देविंदर फड़नवीज ने शरत पवार की पार्टी एंसीपी नवाब मलिक और ठाकरे सरकार को जम कर लताड़ा है महारास्ट्र के पूर्व सीम देविंदर फड़नवीज ने नवाब मलिक पर पलटवार करते हुए कहा कि नवाब मलिक का दर्ध ही कुछ और है जब से एंसीबी ने उनके रिष्टेदार को ड्रग्स के मामले में ग्रफतार किया है तब से वे लगातार एंसीबी के खिलाप में आग उगलते हुए दिखाई देते हैं यानि कि दोस्तों जब भी MCB की तरफ से कारवाई की जाती है तो नवाब मलिक को वो गलत ही दिखाई देता है इसकी वज़े जो है बहुत ही जादा परिसनल है क्योंकि MCB ने नवाब मलिक के रिस्तेदार पर कारवाई का हंटर जो चला दिया था उन्हें गर्फतार कर दिया तब से लगातार नवाप मलिक जो है परसनली MCB की जो इन्वेस्टिगेशन है जितनी भी कारवाई की जाती है उन्हें वो परसनली लेने लगे हैं और MCB के ऊपर ठीकरा फोड़ने लगते हैं तो वो आग तो उगलेंगे ही दोस्तो सवाल ये नहीं है कि वहां कौन उपस्तित था या फर कौन नहीं था सवाल ये है कि क्या वहां ड्रग्स पार्टी नहीं चल रही थी जब वहां खुलेयाम ड्रग्स का मेला लगा हुआ था ये चरसी वुड के लोग जब ड्रग्स ले रहे थे तो मुखविर कोई भी हो उससे क्या फर्क पड़ता है जब दोशियों को पकड़ा गया और सजा मिल रही है तो ठाकरे सरकार के मंत्रियों के पेट में दर्ध हो रहा है आपको बता दें कि आज जब NCP के नेतावा महरास्टर के अलप संक्यक मामलों के मंत्री नवाब मलेक ने मुंबई में जब ये दावा किया कि नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूर अगर वहां ड्रग्स की पार्टी चल रही थी तो क्या उसका समर्थन नवाब मलिक करते हैं यानि कि जो दोस्तों NCB के तरफ से ड्रग माफियाओं के खिलाप में चरसी वुड के खिलाप में जो कारवाई की गई है उसे लेकर नवाब मलिक के पेट में इतना दर्ध क्यों ह हो रहा है ठाकरे सरकार के मंत्री इतने ज्यादा बेचैन क्यों होते हुए दिखाई दे रहे हैं क्या इनके भी कुछ कनेक्शन्स अधर लिंक्ड हैं इसकी वजह से जो है इतनी ज्यादा च्छट पटाहत दिखाई दे रही है और NCB के जावाज जो अपसर है जो नहीं इस वीडियो में अतना ही जल्द मिलूँगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में तब तक लिए धनवाद अगर आप लोग चैनल पर नाए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करें को भी प्रेस करें तक जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आ अईगा उल्द में तक लिए अपड़ चैनल चैनल यूवड़ लेकर आपको चैनल को सब्सक्राइब करें और समयों को प्ला हैं तक लिएएब